एक ऐसा मामला जिसे सुनकर लोग तारीफ करते नहीं थक रहे अलीगड के जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंग का एक बार फिर मानपता भरा चेहरा सामने आया है जहां एक दिव्यांग फर्यादी अपनी दिव्यांग पेंशन की मांग को लेकर जिलाधिकारी कारियाले पर पहुँचा जहां जिलाधिकारी इंडरु विक्रम सिंग ने फर्यादी से बातचीत की और जाना के आखिर उनके पेंशन उनके खाते में क्यों नहीं पहुँच रही जिसके बाद जिलाधिकारी इंडरी विक्रम ने अधिकारियों को फटकार लगाते हुए ततकार दिव्यांग के पेंशन जारी करने की बात कही जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंग ने जानकारी देते हुए बताया कि एक दिव्यांग अपने पेंशन खाते में नहीं जाने से परेशान था जिससे बादशीत की गई तो पता चला कि उसके ओर से अपना खाता चेंज कर दिया गया था जिसकी वज़े से उसके खाते में पेंशन नहीं जा पा रही थी जिसकी वज़े से वो परेशान था वही पैंशन की फरियाद लेकर पहुचे फरियादी ने जानकारी देते वे बताया कि वो जिलादीकारी कारियाले पर पहुचे थे जहां डीम सहब ने उनके समस्या सुनी और उनके खाते में जल्द पेंशन के धनराशी भेजने की बात की इतना ही नहीं जिलादिकारी महोदे ने उन्हें अपने कारियाले में बैठा कर चाय नाश्ता भी कराया दीम सहाब ने वहां जैसी गाड़ी उनके रुकी और वहां से उत्रे उनके खेत किया और अपनी ओप्स में यहां पर लाए और हमाई समस्या को बड़े थी तरियां से उनके सुना चाय पिलबाई और हमाई समस्या को सुना और हमारा सब काम करा सही करा दिया यूपी के अलीगड में जिलादिकारी का मानवता भरा चेहरा देखने के बाद जहां दिव्यांग के चेहरे पर खुशी देखने को मिल रही है वहीं दूसरी और डीम के इस कारी की वज़े से चारों और तारीफों के पुल बांधे जा रहे हैं पंजाब केसरी के लिए अलीगड से अरजुन देव की रिपोर्ट